हेलो दोस्तों, तो थार्नडाइक से संबंधित मेरा एक वीडियो पहले भी आ चुका है, उसमें मैंने थार्नडाइक से संबंधित कुछ 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में बताया था। और इस वीडियो में मैं बात करूंगा थार्नडाइक के पूरे सिद्धांतों के बारे में। है वही चीज़, लेकिन यहाँ पे थोड़ा थ्योरेटिकल, वहाँ पे क्वेश्चन वाइज वीडियो था। तो चलिए आप इस थ्योरी को भी देख लीजिए, इस वीडियो को भी देख लीजिए। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है एक बार आपके फिर से आपके अपने YouTube channel study with LK पे। चलिए आज शुरू करते हैं और जान लेते हैं थार्नडाइक के सिद्धांत के बारे में। बहुत पूछा जाता है, आपके दो से तीन नंबर, मतलब एक से दो या तीन नंबर तो एक क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगर आपको पहले वाला भी वीडियो देखना है तो उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जो ऊपर आई बटन है आप वहाँ पर से देख सकते हैं। और तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, प्लीज़ प्लीज़। चलिए हम बात कर रहे हैं थार्नडाइक के सिद्धांत के बारे में। सबसे पहले तो हम बात करेंगे थार्नडाइक कहाँ के निवासी थी। बहुत ही क्वेश्चन पूछा जाता है। पहले जितने भी जो वैज्ञानिक होते हैं उनका निवास स्थान पूछा जाता है। तो थार्नडाइक कहाँ के निवासी थे? तो थार्नडाइक अमेरिकी वैज्ञानिक थे। कौन थे? यानी ये अमेरिका के वैज्ञानिक थे। और थार्नडाइक ने किस पे प्रयोग किया था? थार्नडाइक ने पशुओं पर प्रयोग किया था, यानी बिल्ली पे। और तो इनको कौन सा मनोवैज्ञानिक कहा जाता है? इनको इनको पशु मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। इनको कौन सा मनोवैज्ञानिक कहा जाता है? इनको पशु मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। और इनको प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक भी कहा जाता है। इनको प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक। कहाँ के रहने वाले थे? अमेरिका के। कौन से मनोवैज्ञानिक थे? पशु मनोवैज्ञानिक थे और इन्हें प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कहा जाता है। इन्होंने कौन से नियम दिए? तो इन्होंने दो नियम दिए, मुख्य नियम और गौण नियम। इनके मुख्य नियम तीन थे और गौण नियम पांच नियम थे। इनका एक पूछा जाता है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत या प्रयास एवं भूल का सिद्धांत। तो ये इनके ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कुछ सिद्धांत है, बहुत ही पूछे जाते हैं। और इन्होंने s-r थ्योरी का भी प्रतिपादन किया। इसने किस किसका प्रतिपादन किया? इन्होंने s-r थ्योरी का प्रतिपादन किया। बात कर रहे हैं इनके सिद्धांतों के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट सिद्धांत है जो सिद्धांत है जो आपको याद रखने हैं। आपको इसकी अगर फ्री पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ आपको टेली फ्री पीडीएफ मिल जाएगी। तो हम बात कर रहे हैं संबंधवाद सिद्धांत की। इन्होंने कौन सा सिद्धांत दिया? संबंधवाद का सिद्धांत, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत। कौन सा? पहला तो संबंधवाद का सिद्धांत, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत और संयोजनवाद का सिद्धांत। देखो, प्रयास, प्रयत्न, संबंध, उद्दीपक, संयोजनवाद। अधिग अधिगम में समय उत्तरोत्तर, अधिगम में क्या होता है? समय उत्तरोत्तर होता है। इन्होंने कहा कि अधिगम जो होता है समय उत्तरोत्तर होता है, यानी समय पहले आता है। अधिगम अनुबंधन का परिणाम, अधिगम किसका परिणाम है? अनुबंधन का परिणाम है, यानी समय किसका परिणाम है? अनुबंधन का। इन्होंने प्रयोग किस पे किया? तो इन्होंने प्रयोग किया था भूखी बिल्ली पे।
इनका प्रयोग ये था कि इन्होंने एक भूखी बिल्ली को पिंजड़े में बंद कर दिया, पिंजड़े में बंद कर दिया और वहाँ पे एक लीवर लगा दिया। अब बिल्ली को क्या हुआ, जब बिल्ली को भूख लगी तो इन्होंने मृत मछली बाहर डाल दी और जब बिल्ली को भूख लगी तो इन्होंने क्या किया, बिल्ली जब बंद थी उसमें जब उसको भूख लगी तो वो बार बार उसमें उछलने कूदने लगी और जब उछलने कूदने लगी तो जब उस एक बार उसका लीवर क्या हुआ, उसका लीवर गिर गया। जब लीवर गिरा और उसका गेट खुल गया, फिर क्या हुआ, बिल्ली ने झट से मछली खा ली। फिर इन्होंने मछली बिल्ली को बंद कर दिया। अब बार बार जब बिल्ली को भूख लगती वो वही उसी लीवर पे क्या करती, उसी लीवर पे हाथ रख, अपना पैर या हाथ जो भी रखती वो खुल जाता और वो मछली खा लेती। तो इन-, इन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था और किस पे, बिल्ली और मृत मछली पर। अब यहाँ पे हम बात करें अनुक्रिया कर्ता कौन था, तो अनुक्रिया कर्ता बिल्ली थी और उद्दीपक क्या था, उद्दीपक हमारी मृत मछली थी। दोस्तों कैसा लग रहा है वीडियो, प्लीज़ एक बार कमेंट करके आप हमें बता सकते हैं। अब हम बात करें एस आर बॉन्ड की। देखो एस आर बॉन्ड में भी यही बताया गया था कि कई बार भूखी बिल्ली पिंजड़े में बंद कर दी गई और पिंजड़े में अनेक क्रिया करती है, अचानक लीवर पर पंजा मारा और लक्ष्य प्राप्त कर लिया। एस आर बॉन्ड क्या कहलाता है, एस आर, एस आर बॉन्ड यही कहता है कि स्टिमुलस रिस्पॉन्स बॉन्ड, मतलब कई बार बिल्ली भूखी पिंजड़े में बंद कर दी जाती है और जब उसका लीवर पर पंजा पड़ता है तो वो लक्ष्य को प्राप्त कर लेती है। अनुक्रिया के द्वारा उद्दीपक को प्राप्त करने की क्रिया को प्राणी सीख जाता है। अनुक्रिया के द्वारा जो क्रिया होती है उसके द्वारा उद्दीपक को प्राप्त करने की क्रिया को प्राणी सीख जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, अनुबंधन कहते हैं। अब थार्नडाइक के नियम, थार्नडाइक के जो नियम थे वो मुख्य रूप से तीन, दो नियम थे, मुख्य नियम और गौण नियम। मुख्य नियम में तीन नियम दिए और गौण नियम में पांच नियम दिए। अब हम मुख्य नियम की बात करें तो मुख्य नियम में अभ्यास का नियम, नंबर दो तत्परता का नियम, नंबर तीन प्रभाव का नियम। और हम बात करें गौण नियम, तो गौण नियम में बहुप्रतिक्रिया का नियम, नंबर दो मनोवृत्ति का नियम, नंबर तीन आंशिक क्रिया का नियम, नंबर चार आत्मीकरण का, और नंबर पाँच सहचर क्रिया का नियम। तो ये कितने नियम हो गए, पाँच, यानी कि दो तीन मुख्य नियम और पांच गौण नियम। अब हम बात कर रहे हैं अभ्यास का नियम। अभ्यास के नियम में देखते हैं क्या होता है कि एक अनुक्रिया होता है, अनुक्रिया हमारा मतलब रिस्पॉन्स, एक उद्दीपक होता है जिसमें स्टिमुलस कहते हैं। जब अनुक्रिया और उद्दीपक में डायरेक्ट क्या होता है तो अनुबंधन कमजोर होता है, लेकिन जब अभ्यास की पुनरावृत्ति होती है, अन-, अनुक्रिया और उद्दीपक जब डायरेक्ट संबंध होता है तो क्या होता है कि अनुबंधन कमजोर होता है, लेकिन अगर उसमें बार बार अभ्यास किया जाए तो अनुबंधन क्या होता है, मजबूत होता है।
अब प्रभाव के नियम की बात कर रहे हैं तो प्रभाव का नियम क्या था इनका? तत्पर, प्रभाव के नियम में तत्परता का नियम। क्रिया करने के लिए प्राणी मानसिक रूप से तैयार है तो उद्दीपक को प्राप्त करने, प्राप्त कर लेता है। तत्परता के नियम है कि आप मानसिक रूप से आपको तैयार अगर हैं तो आप जो आपकी लक्ष्य है उसको आप प्राप्त कर लें, यानी उद्दीपक को प्राप्त कर लें। अब क्लास में यूज क्या है, इनके जो नियम थे उनका यूज क्या था? भाई टीचर को क्या करना चाहिए, बार बार प्रयास करवाना चाहिए। अगर बच्चा को एक बार नहीं आता, दो बार नहीं आता, तो उसको बार बार प्रयास करना चाहिए। बच्चों से त्रुटि संभव हो जाती है। क्या है, बच्चों से मतलब त्रुटि संभव है, बच्चों से या किसी से भी त्रुटि संभव है, एक बार में नहीं सीख पाता, यानी कि बार बार प्रयास करने पर, अभ्यास करने पर ही वो सीख पाएगा। अधिगम में समय देना चाहिए। अधिगम में बच्चों क्या है कि अधिगम में उनको समय देना चाहिए सीखने के लिए। मंदबुद्धि बालकों के लिए भी महत्वपूर्ण सिद्धांत है, तो मंदबुद्धि बालकों के लिए भी क्या है, महत्वपूर्ण सिद्धांत है। शुद्ध उच्चारण बालक इस सिद्धांत से ही सीखता है। शुद्ध उच्चारण भी क्या है, जो थार्नडाइक के सिद्धांत है उन्हीं से सीखता है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ एक बार ज़रूर हमें कमेंट में करके बताइए। और चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।